सवाल है, क्या इस माहौल में, इस झोपड़ी में पढ़ पा रहे हैं?
ये कहाँ पढ़ पाई हैं? ये कौन हम पढ़ाई कर ले, कौन हम का कर ले, मजूर ना मजूरी लागा है ना कुछ लागा, लड़का बाल बच्चे हम कैसे हम जाई, कहाँ रही जा, कहाँ रही लिए व्यवस्था, कहाँ जाएंगे?
घर
यहाँ पानी आज तो रोड पहुँच जाए के रहे बंदा पर दरबार त्रिपाल त्रिपाल वहीं रह चले क्या है।
उत्तर प्रदेश की बाढ़ में बाराबंकी पर कहर बरपा है। प्रकाश, जिनका आधा मकान बह गया और आधा रह गया, वो मजबूर हैं इस कुटिया, इस झोपड़ी को बना यहाँ पर निवास करने को लेकर। आप देख सकते हैं ये परिवार इनका यहाँ मौजूद है। ये चूल्हा यहाँ पर रखा है, जिन इनको प्रधानमंत्री आवास योजना में मकान मिला था और उसमें वो खुशी-खुशी रह रहे थे, पर प्रकृति का कहर इस कदर बरपा कि सब कुछ तहस नहस हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये चूल्हा है और ये पूरा इन्होंने, इन्होंने पूरा सामान अपना यहाँ पर शिफ्ट किया है। मजबूरी में, मजबूरी का ये आलम है। सरकार की तरफ से लगातार मदद मिली, शिक्षा में भी इनको बैग्स मिले, किताबें मिली, पढ़ाई मुफ्त हो रही है, शिक्षा का अधिकार पर क्या इस शिक्षा का अधिकार इस झोपड़ी में हो पाएगा? क्या इस माहौल में पढ़ाई हो पाएगी या इस माहौल में बच्चे पढ़ के अफसर बन पाएंगे? ये सवाल है। प्रकाश की धर्मपत्नी मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। कब हुआ ये सब, कैसे हुआ ये सब?
साहब तारीख हमको नहीं मालूम, हम पढ़े तो हम नहीं। हाँ हमको तारीख नहीं मालूम, लेकिन अभी सब भी जल्दी नहीं हुआ है, महीने भर के अंदर सब। हाँ जो भगदड़ मचे कि हम सब खाली प्राण जान ले ले, लड़के बच्चे ले ले, रात ही रात भागे हैं। तभी भागना पड़ा है, रात ही रात जो नहीं सब सगा तो नहीं निकाल पाए, बाधा बही गवा वहाँ।
भागना पड़ा, भागना पड़ा आप लोग। आपका पूरा मकान बह गया आधा?
पूरा मकान वहाँ बही गवा, देखे वो पूरा नहीं है।
कुछ मकान का हिस्सा आपके पतिदेव जो है वो हटा भी रहे थे। जी हाँ,
वो जो हटावत रहे वो मकान सब जन हम रही तरह यहाँ न थोड़ा पड़ रहा है तो अपन नाली निकाल मड़े जुरे में कि अपन जन है लड़का बच्चा
हाँ, तो जब, जब बाढ़ आई तो आप लोग को क्या, कहाँ भागे आप लोग?
बाढ़ है तो सब जन अब वहाँ ऊंचे भाग रहा, लेकिन अब अपने रोड किनारे बनाए न then मड़े तो अपन यहाँ रहे लगे लड़का बच्चा बटोला न अपन बनाए खाई न कोई दूसरे द्वारे कि क्या गुजारा रहा है। इतना लड़के सात लड़के बच्चे हैं, दो जन हम हैं, आठ जन, आठ नौ जन परिवार है, नौ जन के।
जब मकान मिला होगा सरकार की तरफ, सरकार सरकार की तरफ से जब मकान मिला होगा तो खुशी हुई होगी,
हाँ खुशी हुई तो वो सब गिर गया सब।
पर आज जब वो नहीं है,
हम कहा हम बोले भाई हमारा हमारा होपन चलाए लागत है, तबीयत ठीक नहीं हमारा है पूरा वाले
बच्चे परेशान होंगे,
कोई टेंशन बीमारी है ना, बीमार हो गया ना, परेशानी एक महीना में ही है, दवाई से चल रही है ना।
पढ़ाई हो पा रही बच्चों की?
हाँ पढ़ाई चार बच्चे पढ़े जाते हैं हमारे, चार जाते हैं तो अभी स्कूल बंद है। और इन्हें
मेरा सवाल है, क्या इस माहौल में, इस झोपड़ी में पढ़ पा रहे हैं?
ये कहाँ पढ़ पाई हैं? ये कौन हम पढ़ाई कर ले, कौन हम का कर ले मजूर ना मजूरी लागे है ना कुछ लागे लड़का बाल बच्चे हम कैसे हम जाई कहाँ रही जा कहूँ रही लिए व्यवस्था।
घर गृहस्थी घर गृहस्थी खान पान कैसे चलता है?
घर की रिश्ते से नमक रोटी खाए खाए कोने में टाइम काट रहे हैं ना घर की रिश्ते कैसे बताई? मजूरी तो नहीं लागत है कि मजूरी ले चलो करके अपन बाल बच्चे जाए ली।
जिस तरह जिस तरह पानी का लेवल बढ़ रहा है, कोई बड़ी चीज़ नहीं कि पानी यहाँ तक भी आ जाए।
पानी बढ़ रहा है लड़का बाल बच्चा आदमी छोड़ कहाँ चले हैं चले जाए मजूरी करे। बाल बच्चे छोड़ के मजूरी करे नहीं जाए पावत आदमी।
यहाँ भी अगर पानी आ गया तब कहाँ जाएंगे आप लोग?
यहाँ पानी आ जाए तो हाँ।
तब कहाँ जाएंगे आप लोग?
तो कहाँ जाएंगे? यहाँ पानी आज तो रोड पहुँच जाए के रहे बंदा पर दरबार त्रिपाल त्रिपाल वहीं रह चले के हैं। और यहाँ कौन गुजार रहा है? वहाँ पल्ली वल्ली तान के वहाँ सब हरा गोरू हाँ के ले जाओ वहाँ हरा गोरू खवाओ वहाँ तेरे बैठो जो कुछ मिलेगा आएगा। और अब तो तो है दे लड़का बच्चा खाए क्यों लेने परे सारा दिन इससे। ना बनाए खाओ ना खाए खाओ।
तो ये दर्द आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये है दर्द बाढ़ पीड़ितों का। कुछ के मकान बह गए, कुछ ने मकान ढहा दिए इस डर के मारे कि अगला मकान कहीं हमारे ही ना ढह जाए। शिक्षा का अधिकार ज़रूर है, आवास ज़रूर है, पर प्रकृति का कहर इस कदर बरपा है कि इन लोगों की ज़िंदगी बिगड़ सी गई है।